खरगवन जिले के चेनपूर्थ थाना चेत्र के मारगम में 16 वर्ष की नाबालिक का परण कर गेंग रेप की मामले में 24 घंटे बीच जाने के बाद भी पुलिस के हाथ खाली हैं। पुलिस अग्याद आरोपियों को अब तक कोई सुराग ने लगा पाई है। फरारतिन आरोपियों पर पुलिस अधिक्सक सेलेंसीं चोहान ने 10,000 रुपया का इनाम गोशित कर दिया है। आरोपियों को पकड़ने के लिए एस पी ने पुलिस अधिक्सक की अगवाई में एक दस सदस्टी टीम का अगठन कर दिया गया है। इन दोर से चोहरी की बाईक लेकर आया आरोपियों की तलास पुलिस सरगर्मी से कर रही है। लेकिन 24 गंटे के बाद भी कोई सब्बलता नहीं मिलने जे पुलिस प्रेसान है। शाक्षर के लिए इनाम गोशित कर दिया गया है। खरगोन से दिवारी की रिपोर्ट मेरा मानना है कि आत्रस की घटना की पुन्रावत्ति नहीं होना थी। लेकिन मद्य प्रदेश के आदिवासी जिला खरगोन के अंदर जो पिछले दिनों घटना हुई उस घटना के हम जिंदा करते हैं। लेकिन इस सरकार नहीं ये गुंदा राजपनप्रा है, जंगल राजपनप्रा है, घरों में घुस्तर, आदिवासी यूती और नाबातार की घटनाएं बढ़ रही है। सामोहिक बलातकार हुआ है, उसका भाई जो उसको बचाने गया है, उसकी साथ भी बहुत पुरी तरीके से मार्पिट की घटना गटिद हुई है। और खरगोन की मारुगण की घटना के साथ ही एक करमचारी महिला के साथ भी किसी खरगोन शेत्र में गाउं में उसकी साथ बत्तमीजी करी जिन लोगों ने उन पर अभी तक करवाई नहीं हुई। यह मंद्यप्रदेश की पुलीस की विशेशकर खरगोन पुलीस की सबसे बड़ी विफलता है कि जो अभी तक कारोपियों को पकर नहीं पाए। मैं ऐसे संब्दित ठाना प्रभारी और यहां इनको तकाल प्रभाव से निलम्बित रखना चाहिए और पुलीस के बड़े अधिकारियों के खिलाब तकाल कारवई करना चाहिए और मद्यप्रदेश में पनव रहे इस घुंडा राज को तकाल खतम करना है। पुलीस की मिली भगत है पुलीस की मिली भगत के बगर एसी घटनाओं को अंजाम नहीं दिया जाता है जिन नौजवानों ने यह घटना करी है उनके बारे में सुना गया कि घटना के पुर्व वो इन मोटरसाइकल चुरा चुके हैं और उनका धंद़ यह मोटरसाइकल पाया हूं तो कहीं से भी अभी उनके संबंद में क्लू इस तरह का भी डेवलप नहीं हो पाया है जितने भी पॉसिबल लीड्स हैं उन पर हम सभी काम कर रहे हैं और उनका पता लगाने का पुरा प्रयास किया रहा है इसी उसमें जो है वह इनाम भी उन पर घोशित किया ग में और हम लोग इसमें लगे हैं और संभावता जल्दी इसमें कुछ न कुछ ब्रेक्थ्रू होगा जब तो हुए तो वह संबंदित वाइक जो है उसका जैनकारी निकाली तो इंदौर से दो दिन पहले जो है वहां से उसकी चोरी की रिपोर्ट जो है होना पाया गया है व उसके संबंद में अभी कि वह कौन लेके निकले थे उसकी भी जैनकारी जुटाने का प्रयास किया जा रहा है गटना उन्होंने यही बताई थी आप लोग की जैनकारी में होगी की रात में यह लोग आये थे महां पे इन्होंने इनसे पहले पानी मांगा फिर उसके बाद आगे गाए वापिस आये फिर उसको भाई पर उन्होंने डिंडा मारा जिससे भाई वहां से गया गाउं की और मदद लेने तब तक यह जो लड़की थी उसको लेके आगे खेद जो हैं वहां पे गये और वहां गटना करम को अंजाम दिया और वहां से यह वापिस लड़क लोग जो है वह दूसरी दिशा में गये और वहां से पलट के जब वापिस आये तब इनका जो लोग यहां पर धूड़ रहे थे उनसे सामना हुआ तो मोटर सैकल मौके पर छोड़के फिर महां से खेतों में भाग गया थे इसमें हम लोग लगे हैं कुछ जानकारी कहीं से सारी है कुछ उनका पता चला है लेकिन अभी उसको वेरिफाई कर रहे हैं और कोशिश करें कि जल्दी इसमें कुछ सिद्धर गरता रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दब बिल्कुल बिना मुलें